जय हिंद everyone, welcome back to Rankers class 9th and 10th and NTSE channel. This is Kishan Jaiswal. सफलता 2.2 को हम लोग कंटिन्यू कर रहे हैं। बेसिकली ये चैनल NTSE के लिए ज़्यादा फोकस्ड रहता है, लेकिन हमारी ये जिम्मेदारी बनती है कि आपके बोर्ड्स की भी हम वीडियोज़ आपको देते रहें ताकि आप अपनी बोर्ड्स के प्रिपरेशन बहुत अच्छे तरीके से करें। तो आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं Term 2 का Surface Area and Volume, जो कि बहुत ही प्यारा चैप्टर है। इससे 6 नंबर के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाले हैं और इसके कुछ नियम होते हैं लगाने के सवाल को। फार्मूला तो आपको याद होना ही चाहिए, लेकिन कुछ तरीके होते हैं जो आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। तो मेक श्योर आप वीडियो को पूरा देखिएगा, Surface Area and Volume आप पूरा सीख कर जाएंगे। कोई भी सवाल ऐसा नहीं होगा जो एग्जाम में आप नहीं कर पाएंगे। हर तरीके से आपको सवाल कैसे लगाया जाता है वो बहुत बढ़िया से सिखाऊंगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे उम्मीद करूंगा कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर दिए होंगे और वीडियो को लाइक कर दिए होंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। अलजेब्रा हम लोगों ने कंप्लीट कर दिया है, ज्योमेट्री हम लोगों ने मैक्सिमम पोर्शन कंप्लीट कर दिया है, ट्रिग्नोमेट्री हमारा कंप्लीट हो चुका है, मेंसुरेशन आज हम कर रहे हैं और एक चैप्टर बचेगा हमारा दैट इज स्टैटिस्टिक्स, क्लियर है। और एक टॉपिक हमारा रह जाएगा कंस्ट्रक्शन, वो भी मैं आपको करा दूंगा। मेंसुरेशन जो होता है वो आपका 6 नंबर का आता है, तो मोस्ट प्रोबेबली मुझे जहां तक उम्मीद है कि एक क्वेश्चन आपको 4 नंबर वाले में दिखेगा सेक्शन सी में और एक क्वेश्चन आपको दिखेगा सेक्शन ए में, क्लियर है। तभी 4-4 के हो पाएंगे या फिर 3-3 नंबर के दो क्वेश्चन आपके सेक्शन बी में हो सकते हैं। यही मोस्ट प्रोबेबल ऑप्शन बनता है आपके लिए एग्जाम में। आ, अगर मैं आपकी बात करूं इस साल के सिलेबस की, तो सिलेबस में आपको पढ़ना है surface area and volume of combination of any two of the following: cube, cuboid, sphere, hemisphere and right circular cylinder and cone. Problem involving converting one type of metallic solid into another and other mixed problem. एक टाइप के सॉलिड को दूसरे सॉलिड में रिकास्ट करने के भी प्रॉब्लम्स आपको लगाने हैं। कॉम्बिनेशन ऑफ फिगर के वॉल्यूम या Surface Area निकालने के लिए आपके क्वेश्चन आएंगे। Problem with the combination of not more than two different solid be taken, मतलब दो से ज्यादा नहीं लेने, ये ध्यान रखिएगा। और फ्रस्टम के सवाल आपके एग्जाम में नहीं आएंगे तो आपको फ्रस्टम नहीं पढ़ना है। फ्रस्टम कैसा शेप होता है? जैसे ग्लास का शेप होता है, ठीक है। चलिए सबसे पहले यार एक बार मैं आपको फॉर्मूला रिवाइज कर देता हूँ। जैसे मान लीजिए हमारे पास है क्यूबाइड, ठीक है। तो क्यूबाइड क्या होता है? आपके पास कुछ इस प्रकार से स्ट्रक्चर होता है, आपने फिगर बना रखा होगा, ध्यान भी होगा आपको। तो एक बार फॉर्मूला रिवाइज कर लेते हैं। मान लीजिए ये ब्रेड्थ है, ये लेंथ है और ये इसकी हाइट है, ठीक है, ये इसकी हाइट है। तो इस केस में आपका टी एस से टोटल Surface Area क्या होता है? 2 times of L B B H H L होता है। वॉल्यूम की बात करूँ तो वॉल्यूम होता है आपका एल बी एच, और अगर मैं डायगोनल की बात करूँ वो होता है under root L square B square H square. Curved surface area अगर आपसे क्यूबाइड का पूछा जाएगा तो आपको केवल चारों वॉल की लेंथ, चारों वॉल का Surface Area पता करना पड़ता है। उसका फॉर्मूला होता है L into B, 2 times of L B into 2 times of L into B, sorry.
देखिए ये वाला portion two times of H L into two times of B H, H L plus two times of B H, यहाँ से टू एच कॉमन लेंगे तो एल प्लस बी आ जाएगा। क्लियर है? पेरीमीटर को आप हाइट से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका काम हो जाएगा। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है आपका क्यूब। अब क्यूब में क्या हो जाता है, L is equal to B is equal to H is equal to A हो जाता है। तो इस केस में आपका टी एस ए कितना होता है, सिक्स ए स्क्वायर होता है। सी एस ए कितना होता है, ये होता है फोर ए स्क्वायर। और अगर मैं बात करूँ आपका वॉल्यूम की, तो वॉल्यूम होता है आपका ए क्यूब। और अगर मैं बात करूँ डायागोनल की, तो डायागोनल होता है अंडर रूट थ्री ए। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे आता है आपका सिलेंडर। सिलेंडर कुछ इस प्रकार से होता है, आपको रेडियस दिया रहता है, यहाँ पे रेडियस दिया रहता है और आपको हाइट दिया रहता है। आपसे पूछा जाता है सी एस से, तो सी एस से होता है आपका टू पाई आर एच। और अगर आपसे टी एस से पूछा जाता है तो आप कर देंगे two pi R H plus two pi R square. अगर आपसे वॉल्यूम पूछा जाता है तो होता है pi R square H. Clear? इसके अलावा आपसे कुछ नहीं पूछा जाएगा। सी एस सिलेंडर के बाद आपको पढ़ना होता है कोन, यहाँ पढ़ लेते हैं। कोन होता है, कोन क्या होता है, कुछ इस प्रकार स्ट्रक्चर होता है, वन थर्ड आपका हो जाता है। तो अगर मैं बात करूँ सी एस ए की कर्व्ड Surface एरिया, तो होता है पाई आर एल। एल क्या होता है, स्लैंट हाइट, ठीक है, ये एल होता है, ये एच होता है परपेंडिकुलर हाइट, और ये आपका आर होता है। एल निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, Pythagoras theorem, under root R square plus H square. Clear? T S A की बात करूँ तो ये हो जाता है आपका pi R L plus pi R square. Clear? Volume की बात करूँ तो हो जाता है one by three pi R square H. Clear? अब आता है नेक्स्ट आपका Surface एरिया, ये स्फीयर और हेमिस्फीयर। स्फीयर क्या होता है, अगर आपको इस, एक इस प्रकार का फुटबॉल स्ट्रक्चर दे दिया जाए तो उसका सी एस ए जो होता है कर्व्ड Surface एरिया हो जाता है, वो होता है फोर पाई आर स्क्वायर. और वॉल्यूम की बात करूँ तो हो जाता है आपका four by three pi R cube. और अगर मैं हेमिस्फीयर की ही बात करूँ तो आपका हो जाता है आपका सी एस ए जो हो जाता है वो टू पाई आर स्क्वायर हो जाता है। और टोटल Surface एरिया अगर आप ऊपर के सर्कल का भी सर्कल का भी लेंगे तो हो जाएगा three pi R square. Clear? और वॉल्यूम की बात करूँ तो हो जाता है two by three pi R cube. Clear है? तो ये जो फार्मूले हैं, बेसिक फार्मूले आपको पते पता होने चाहिए, चाहे वो मैं बात करूँ क्यूबाइड की, चाहे मैं बात करूँ क्यूब की, चाहे मैं बात करूँ सिलेंडर की, कोन की और स्फीयर की। तो ये हर बच्चे को पता होता है। अब जो आपको इस साल पढ़ना है, क्योंकि ये सारी चीज़ें नाइन्थ में आपको पढ़ा दी जाती हैं, इस साल जो पढ़ना है वो ये है कि surface area of the combination of the solid. मतलब आपको जैसे आपको एक स्ट्रक्चर दिख रहा है यहाँ पे, जैसे मान लीजिए सिलेंडर है। अब सिलेंडर में हमने क्या किया, दोनों साइड में दोनों तरफ हमने एक दो हेमिस्फीयर ऐड कर दिए, तो इसका स्ट्रक्चर कुछ इस प्रकार से हो जाएगा।
अब आपको इसका हो सकता है आपसे पूछ लिया जाए सी एस ए बताइए, टी एस ए बताइए, वॉल्यूम बताइए, तो कुछ भी पूछा जा सकता है और आप उसको निकाल सकते हैं। इन सब सारी चीज़ों को सीखने के लिए आपको एग्जाम्पल्स लगाने पड़ेंगे। तो एनसीईआरटी में जो भी बहुत बेहतरीन बेहतरीन एग्जाम्पल हैं, सारे एग्जाम्पल्स मैं आपको सॉल्व कराऊंगा और आप प्रॉपर तरीके से करोगे भी। चलिए देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि एग्जाम में क्वेश्चन करने का तरीका क्या होगा। आपको क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है। अगर फिगर दिया हुआ है तो बहुत अच्छी बात है, फिगर नहीं दिया हुआ है तो फिगर खुद से बनाना है। फॉर्मूले आपको याद होने चाहिए और आपसे क्या पूछा जा रहा है उसको कैसे निकालना है वो आपको पता होना चाहिए कि किसका सी एस ए, किसका टी एस ए, किसका माइनस करना है। ये calculation is the last part, वो कैलकुलेशन मिस्टेक एक्सेप्टेबल है, बट आपका सिस्टमेटिक चीजें पता होनी चाहिए कि कब क्या करना है। क्लियर है? कैलकुलेशन करेंगे, हो सकता है कहीं पर चीजें कटे, कहीं पर आपको कैलकुलेशन करने में एरर आ जाए, तो वो अलग सी बात है। चार नंबर में अगर आपने सिस्टमेटिक तरीके से चीजों को सही से लिखा है, सही से रिप्रेजेंट किया है, कैलकुलेशन एरर लास्ट में हुई है तो आपको तीन साढ़े तीन नंबर तो मिल जाएंगे। क्लियर है? तो ये ध्यान रखिएगा। पहला ही सवाल पढ़ते हैं। Rashid got a playing top lattu at his birthday present which surprisingly had no colour on it. He went wanted it to colour it with the crayons. The top is shaped like a cone surmounted by a hemisphere. Okay, the entire top is 5 centimeter height. ये 5 सेंटीमीटर हाइट है and diameter of the top is 3.5 centimeter. ये 3.5 डायमीटर है। Find the area of the colour. अब देखिए एग्जाम में हमसे सबसे बड़ी गलती क्या होती है, हम डायमीटर ध्यान नहीं देते। हम समझ लेते हैं कि एग्जाम में हमें ये रेडियस दिया गया है, ये हमें क्या दिया गया, डायमीटर दिया गया है। तो रेडियस क्या हो जाएगा, रेडियस हो जाएगा आपका 3.5, मतलब सात बटे चार हो जाएगा। क्लियर, सेंटीमीटर। अगर मैं सात बटे चार हो गया, अगर मैं आपसे पूछूं कोन की हाइट कितनी है, वो हो जाएगी five minus three point five by two, या फिर हो जाएगा फाइव माइनस दो एक कम दो, दो सत्ते चार, वन पॉइंट सेवन फाइव, या फिर ये हो जाएगा थ्री पॉइंट टू फाइव सेंटीमीटर। अब आपसे क्या पूछा गया, find the area he has to colour. Area पे अगर कलर करना है तो उसका मतलब उसको सी एस ए निकालना पड़ेगा, कर्व्ड Surface area. तो C S A is equal to क्या हो जाएगा, C S A of cone plus C S A of hemisphere. अब सी एस ए ऑफ कोन निकालने के लिए उसको फॉर्मूला लगाना पड़ेगा पाई आर एल, और C S A of hemisphere निकालने के लिए उसको लगाना पड़ेगा two pi r square. Clear. अब एल उसको निकालना पड़ेगा तो एल इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, under root r square. R की वैल्यू क्या हो गई आपकी, ये हो गई 3.5 बाई टू का होल स्क्वायर प्लस 3.25 का होल स्क्वायर। जब आप इसको कैलकुलेट करेंगे तो आपके पास अप्रोक्सीमेट वैल्यू आएगी 3.7 सेंटीमीटर अप्रॉक्स। अब बच्चे कहते हैं भैया एग्जाम में हम कैसे करेंगे, आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा दोस्त। देखिए इतना मेहनत करना पड़ेगा, इतने कैलकुलेशन के लिए तैयार रहिए, क्योंकि Surface एरिया एंड वॉल्यूम में कैलकुलेशन कंपलसरी होता है। ठीक, एल आ गया। अब आपको कुछ नहीं करना, सारी वैल्यूज रख देनी है। बाईस बटे सात, रेडियस आपका हो गया सात बटे चार, इंटू लेंथ आपका हो गया, एल हो गया आपका three point seven plus two into बाईस बटे सात इंटू आर की वैल्यू हो गई seven by four into seven by four. गलती से आप सेवन बाई टू मत रख दीजिएगा। इसको सॉल्व करिए, ये सात से सात कटेगा, ये सात से सात कटेगा, ये दो दूना चार और यहाँ से ग्यारह हो जाएगा, ये कट जाएगा, ये आपका ग्यारह हो जाएगा, ये दो बचेगा, तो ये हो जाएगा ग्यारह बटे दो into three point seven plus ग्यारह बटे दो इंटू सेवन बाई फोर, नहीं ग्यारह बटे दो इंटू सेवन बाई टू हो जाएगा तब। तो अगर हम यहाँ से ग्यारह बटे दो कॉमन लेते हैं तो ये हो जाएगा three point seven plus seven by two मतलब थ्री पॉइंट फाइव, तो ये हो जाएगा ग्यारह बटे दो इंटू सेवन पॉइंट टू। अब ये हो जाएगा ग्यारह इंटू थ्री पॉइंट सिक्स, ये हो जाएगा ग्यारह छः का छाछठ, ग्यारह तैंतीस छः उनतालीस, उनतालीस दशमलव छः सेंटीमीटर स्क्वायर। देखिए कैलकुलेशन करने में कहीं कोई दिक्कत आई, आपको बस सिस्टमेटिकल तरीके से चलना है, एक दिक्कत बस आपको यहाँ पर आएगी स्लैंट हाइट निकालने में, ठीक है। तो पहला सवाल कैसा लगा आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा, क्या यहाँ से आपको चीज़ें आसान लग रही हैं, समझ में आ रही हैं चीज़ें। चलिए आगे बढ़ते हैं, एक सेकेंड, या next question, question number two. The decorative block shown in the figure thirteen point seven is made of two solids, okay, a cube and a hemisphere. The base of the block is a cube, base cube है, okay, and the hemisphere fixed on the top edge 4.2 का ये हो गया। Find the total surface area of the block. Total surface area मतलब अब देखिए इसके नीचे कुछ ब्लॉक रखा है तो ये एरिया हमें माइनस करना पड़ेगा। तो आपको टीएसए जो निकालना है तो उसके लिए क्या तरीका होगा, तरीका ये होगा कि आपको सबसे पहले निकालना पड़ेगा TSA of cube minus pi r square और प्लस क्या करना पड़ेगा इस हेमिस्फीयर के लिए टू पाई आर स्क्वायर. मतलब फाइनली आपको क्या निकालना है, six A square plus pi r square, बस इसी की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। सिक्स इंटू ए की वैल्यू क्या होगी, पाँच इंटू पाँच प्लस बाईस बटे सात इंटू ये है फोर पॉइंट टू, तो ये हो गया सात छंग बयालीस, four point two into four point two या बयालीस बटे दस कर दीजिए इसको, क्लियर। अब इसको सॉल्व करिए, छः पंजे तीस पच्चीस डेढ़ सौ हो गया ये, और ये सात छंग बयालीस हो गया, छः दो तेईस छः, ये दो पच्चीस दस हो गया, और ये दो पच्चीस दस और ये दो ग्यारह हो गया, तो ये हो गया आपका ग्यारह तिहाई तैंतीस, तैंतीस गुणे बयालीस बटे पच्चीस, ठीक है। इसको सॉल्व करिए, ये हो जाएगा डेढ़ सौ प्लस यहाँ पे गुणा कर दीजिए, तैंतीस दूना छाछठ, छः कैरी आया, चार तिहाई बारह, चार तिहाई बारह, एक तेरह, एक सौ बत्तीस, एक सौ बत्तीस में छः जोड़ा तो एक सौ अड़तीस बटे पच्चीस, पच्चीस से काट लीजिए, पच्चीस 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 एक सौ पच्चीस, बचा कितना एक सौ पच्चीस तीन तेरह, और पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस कितना बचा ग्यारह, पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, तेरह बच्चा, पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, ग्यारह बच्चा, पच्चीस चौका सौ और पच्चीस चौका सौ, पचपन दशमलव चार चार, तो कितना आ गया दो सौ पाँच दशमलव चार चार सेंटीमीटर। हम्म, आंसर कुछ गड़बड़ आ रहा है, हमने कोई गलती की है क्या? हाँ, एक गलती हो गई यहाँ पर। वो गलती ये हुई है कि ये डायामीटर दिया गया था और एग्जाम में अक्सर गलती होती है, तो जो गलती मेरे से हुई है डेफिनेटली ये गलती आपसे होती है। तो आप आज यहीं पर लिख लेंगे जो, और मैं भी अपने यहाँ लिख देता हूँ कि मैं क्वेश्चन ध्यान से पढ़ूंगा और डायामीटर एंड रेडियस का ध्यान रखूंगा, ठीक है। तो इसको इंटू वन बाई फोर भी करना पड़ेगा, क्योंकि one by two into one by two करना पड़ेगा, इंटू वन बाई फोर करना पड़ेगा, तो चार से और डिवाइड करेंगे इसको, तो ये हो जाएगा ग्यारह चौक चौवालीस, बारह चौक अड़तालीस, तेरह चौका बावन, तेरह और चौदह चौका छप्पन, तो अप्रॉक्स चौदह आ रहा है, तो अप्रॉक्स वन सिक्सटी फोर के अप्रॉक्स आएगा ये, ठीक है। कितना आ रहा है one sixty three point eight six, तो इसको सॉल्व करेंगे तो आपका आ जाएगा one sixty three point eight six यार। तो बढ़िया है। इस तरह की छोटी गलती अगर एग्जाम में करेंगे तो आपका पूरा पूरा क्वेश्चन गलत हो जाएगा, क्योंकि आपने रेडियस गलत रखा है, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, पहला ही दूसरा ही क्वेश्चन हमें बहुत कुछ सिखा गया। चलिए question number three, a wooden toy rocket is in the shape of a cone is mounted on a cylinder as shown in the figure. The height of the entire rocket is 26 centimeter, okay, while the height of the conical part is 6 centimeter, मतलब सिलेंडर की हाइट कितनी हो गई 20 सेंटीमीटर, बहुत बढ़िया। The base of the conical portion has a diameter of 5 centimeter, ये बेस कोनिकल का 5 डाया है, ध्यान रखिएगा। और while the base of the diameter of the cylinder portion is 3 centimeter, अच्छा सिलेंडर का 3 हो गया। If the conical portion is painted orange, conical को ऑरेंज कर रहा है और, और सिलेंड्रिकल को क्या कर रहा है, येलो कर रहा है, इसको येलो कर रहा है। Find the area of the rocket painted with each of these colour. अच्छा आपको अलग अलग एरिया निकालना है, तो अगर आपको इसका एरिया निकालना है कोन का ऑरेंज का, तो क्या करना पड़ेगा आपको, ऑरेंज का अगर आपको निकालना है तो ये सबसे पहले आपको पाई आर एल निकालना पड़ेगा, प्लस पाई आर एल से ये आपका कर्व Surface एरिया आ जाएगा, और आपको क्या करना पड़ेगा पाई आर स्क्वायर निकालना पड़ेगा, माइनस क्या करना पड़ेगा इस सिलेंडर के Surface एरिया को माइनस कर देना पड़ेगा, मतलब पाई आर डैश का स्क्वायर माइनस करना पड़ेगा। आर इज इक्वल टू हम लोग ले लेते हैं फाइव बाई टू और R dash is equal to ले लेते हैं थ्री बाई टू। क्लियर है। तो यहाँ सबसे पहले हम लोग एल निकालने की कोशिश करते हैं, तो एल इज इक्वल टू क्या हो जाएगा under root R square that is two point five का होल स्क्वायर प्लस हाइट का स्क्वायर कितना हो गया सिक्स का स्क्वायर। इसको सॉल्व करिए ये अप्रॉक्स आपका 6.5 सेंटीमीटर आएगा, इसको आप सॉल्व करके चेक कर लीजिएगा। ठीक, चलिए इसके आगे बढ़ते हैं, सारी वैल्यूज रखते हैं। पाई यहाँ से हम कॉमन ले लेंगे या रख ही बाईस बटे सात कॉमन ले लेते हैं। और ये रेडियस कितना हो गया आपका, ये हो गया 2.5 और एल कितना हो गया 6.5 प्लस ये हो गया 2.5 का स्क्वायर माइनस कितना हो गया रेडियस आपका ये 1.5, ठीक है, 1.5 का स्क्वायर। अब आप इसको सॉल्व करेंगे, सारी चीज़ें वैल्यू रखेंगे तो आपके पास आंसर आ जाएगा बीस दशमलव आठ पाँच is equal to तिरसठ दशमलव पाँच आठ पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर। ये सारी चीज़ें कैलकुलेशन बेस्ड है, ये आपको इतना कैलकुलेशन करना पड़ेगा। ठीक है, चलिए ये तो हो गया आपका ऑरेंज कलर। अब चेक कर लेते हैं येलो कलर की बात। तो येलो कलर में आपका सिलेंडर का हो जाएगा pi R dash square H, ना सॉरी गलत, ये तो वॉल्यूम होता है, ये, ये फॉर्मूला आपको याद रहना चाहिए। ये हो जाएगा आपका two pi R dash H plus pi R dash square, ठीक है, पाई आर डैश स्क्वायर, बस इतना आपको सॉल्व करना है। तो यहाँ से two into three point one four into R dash हो गया आपका one point five into height हो गया आपका twenty plus three point one four into R dash हो गया आपका one point five into one point five. इसको सॉल्व करिए, ये आ जाएगा एक सौ पंचानवे दशमलव four six five centimetre square. This is whole complete calculation. अब ये मैं यहाँ पर आपके लिए बैठकर करने का कोई मतलब नहीं है, ये आपको खुद से करना है और यही चीज़ सीखनी है। ठीक है, चलिए next question, question number four on screen. Mayank made a bird bath for the for his garden in the shape of a cylinder with a hemispherical depression at one end. Okay, the height of the cylinder is 1.45 meter and its radius is 30 centimeter. बहुत लंबा बनाया है ये। Find the find the total surface area of the bird bath. तो ये और ये पूरा, ठीक है, ये हो जाएगा आपका two pi R H plus two pi R square hemispherical का कर्व्ड surface area हो जाएगा। ये और ये, यही आपके लिए यूजफुल चीज़ें हैं। ये हो जाएगा टू इंटू बाईस बटे सात इंटू रेडियस कितना हो जाएगा आपका थर्टी सेंटीमीटर है, तो ये थर्टी हो जाएगा रेडियस, और हाइट हो जाएगा वन पॉइंट फोर फाइव मीटर है, तो हाइट अगर वन पॉइंट फोर फाइव मीटर है तो इसको हम लोग कन्वर्ट कर लेंगे, ये हो जाएगा एक सौ पैंतालीस सेंटीमीटर प्लस टू इंटू बाईस बटे सात इंटू रेडियस का हो गया थर्टी का स्क्वायर। जो भी चीज़ें कॉमन है उसको ले सकते हैं, पहले ही ले सकते थे हम, इंटू थर्टी, और ये हो जाएगा एक सौ पैंतालीस प्लस तीस। इसको सॉल्व करेंगे तो आंसर आपके पास तैंतीस हज़ार सैंतीस हज़ार सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। तो ये it's all about the calculation और ये इजी कैलकुलेशन है। चौवालीस, ये हो गया तीन दूना छः, छः दूना बारह, छः दूना बारह एक सौ बत्तीस, तेरह सौ बीस बटे सात इंटू एक सौ पचहत्तर, ये सॉल्वेबल है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर, नेक्स्ट टॉपिक पर बढ़ते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है आपका volume of combination of solid. अब हमें वॉल्यूम्स की बात कर रही है, अभी तक हम लोग क्या कर रहे थे, सरफेस एरिया की बात कर रहे थे। तो दो अलग-अलग अगर हम सॉलिड्स को मिलाते हैं तो एक नया वॉल्यूम क्रिएट होता है, उस पर बात करनी है। क्लियर। चलिए इन सब सारी चीजों को हम एग्जाम्पल से सीखेंगे। Shanta runs an industry in a shed which is in the shape of a cuboidal surmounted by a half cylinder. ये एक इंडस्ट्री है जो कि आपका किससे सरमाउंटेड है भाई, एक टेंट मान लीजिए टीन से लगा हुआ है, और ये शेप जो है वो क्या है, क्यूबाइडल, और ऊपर से क्या है, एक हाफ सिलेंडर है। If the base of the shed is dimension सात पंद्रह और हाइट आठ है, सात का बेस है और लेंथ आपका पंद्रह है और हाइट आठ है, ठीक है। और फिर कह रहा है कि find the volume of the air that in the shed can hold. तो सबसे पहले आपको वॉल्यूम निकालना है, तो वॉल्यूम के लिए क्या करेंगे आप, एल बी एच पहले निकालेंगे, L into B into H plus half volume of cylinder, ठीक है। इसके लिए आप लगा देंगे L B H plus half pi R की वैल्यू हो जाएगी सेवन बाई टू का होल स्क्वायर इंटू एच की वैल्यू हो जाएगी आपकी, ये एच हो जाएगा इसके लिए पंद्रह, ठीक है। तो एल की वैल्यू हो गई आपकी कितनी, ये हो गया आठ इंटू सात इंटू पंद्रह प्लस हाफ इंटू बाईस बटे सात इंटू सात बटे दो इंटू सात बटे दो इंटू पंद्रह। ये देखिए इजी है, ये सॉल्व किया जा सकता है। आठ सत्ते छप्पन, पंद्रह छक्का नब्बे, पंद्रह पचे पचहत्तर, पचहत्तर नौ पाँच चौदह, आठ सौ चालीस, ठीक है। ये कैलकुलेशन स्पीड आपकी हो जानी चाहिए। ये हो जाएगा आपका ग्यारह, ये है आपका बाईस बटे सात से सात गया, ये हो गया आपका ग्यारह बटे चार इंटू पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, ये हो गया आठ सौ चालीस प्लस ग्यारह पचे पचपन, ग्यारह कम ग्यारह बटे चार, और ये हो गया आपका आठ सौ चालीस प्लस चार दुना आठ, तीन गया यहाँ तो चार अठे बत्तीस, फिर तीन गया यहाँ, चार अठे बत्तीस पॉइंट तीन, चार सत्ते अट्ठाईस, चार पचे बीस, ये हो गया आपका आठ चार चार बारह, आठ दो दस एक ग्यारह सौ अट्ठाईस दशमलव सात पाँच centimetre cube, sorry metre cube. उम्मीद करता हूँ किसी भी क्लास के बच्चों को कैलकुलेशन करने में इस तरह के सवाल में दिक्कत नहीं आती होगी। आप सिस्टम से चलेंगे, आपको कभी भी समस्या नहीं आएगी। आगे बढ़ते हैं। Further suppose the machinery in the shed occupies a total space of 300 meter cube and there are 20 workers, each of them who occupy about 0.08 meter cube space on an average. Then how much air is in that shed? अच्छा, तो कुछ लोग स्पेस ऑक्यूपाई कर ले रहे हैं, तो वो लोग कौन कौन से हैं? एक तो भैया 300 कौन है, फर्दर सपोज मशीनरी 300 कर ले रही है, 300 प्लस बीस into zero point zero eight, बीस into zero point zero eight मतलब ये कितना हो गया, तीन सौ प्लस दो अट्ठे सोलह, एक सौ साठ, वन पॉइंट सिक्स, ये हो गया आपका तीन सौ एक दशमलव छः आपकी मशीनरी और वर्कर स्पेस ऑक्यूपाई कर ले रहे हैं। तो then how much air in the shed, तो ये हो जाएगा आपका, इसमें से सब्सट्रैक्ट कर दीजिए ग्यारह सौ अट्ठाईस दशमलव सात पाँच माइनस तीन सौ एक दशमलव छः जीरो, ये हो गया पंद्रह, ये हो गया आठ में से गया सात, दो और ग्यारह में से तीन, आठ सौ सत्ताईस दशमलव एक पाँच। उम्मीद करता हूँ किसी भी बच्चे को कोई दिक्कत नहीं होगी। ये यहाँ पे मीटर क्यूब लगा दीजिएगा। बेसिकली आप इस वीडियो को इसलिए देख रहे हैं ताकि आपको कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आए कि सवाल में कॉन्सेप्ट्स को अप्लाई कैसे करते हैं, कैलकुलेशन कैसे हम फास्ट करते हैं और कैलकुलेशन को कैसे ईजी बनाते हैं। कभी भी पूरा का पूरा मल्टीप्लाई नहीं किया जाता है क्योंकि बहुत सारी चीज़ें कटती हैं, तो इसका ध्यान रखेंगे। यूनिट हमेशा ध्यान रखेंगे, डायमीटर रेडियस का हमेशा ध्यान रखेंगे। चलिए next question, question number six. A juice seller was serving his customer using a glass as shown in the the inner diameter of the cylindrical glass was 5 centimeter, okay, but the bottom of the glass had a hemispherical raised portion which is reduced the capacity of the glass, okay. If the height of the glass is 10 centimeter, ये हाइट आपको 10 दिया गया है, रेडियस आपको 5 दिया गया है, ध्यान रखिएगा, sorry the inner diameter of the cylindrical glass दिया हुआ, ये 5 दिया हुआ है, तो रेडियस कितना हो जाएगा पाँच बटे दो सेंटीमीटर। कह रहा है कि find the apparent capacity of the glass, तो अपीरेंट तो वही होगा कि भैया हमें पता नहीं है कि सिलेंडर में हेमिस्फीयर है कि नहीं, तो अपीरेंट तो हो जाएगा आपका पाई आर स्क्वायर एच, ये हो जाएगा आपका बाईस बटे सात into radius five by two into five by two into H की वैल्यू हो जाएगी दस, ठीक है। तो दो पचे दस ये गया, दो ग्यारह ये हो गया, तो ये हो ग्यारह, पाँच पचे पच्चीस, पचे एक सौ पच्चीस बटे के सात, ये हो गया ग्यारह पचे पचपन, ग्यारह दूना बाईस, पाँच सत्ताईस और ग्यारह कम ग्यारह दो तेरह सौ पचहत्तर बटे सात, सात एक कम सात, छः बचा सात नौ तिरसठ, चार बचा सात पचे पैंतीस, सात छः बयालीस, तीन बचा सात चौक अट्ठाईस, दो बचा सात दूना चौदह, छः बचा सात उठे छप्पन, तो one ninety six point four two eight centimetre cube आपकी क्या हो जाएगी अपीरेंट वॉल्यूम। अब हमें क्या पता करना है, हमें एक्चुअल कैपेसिटी, एक्चुअल कैपेसिटी क्या होगी भैया, इस वाले वॉल्यूम को माइनस करना पड़ेगा और ये वाला वॉल्यूम कितना होगा, वॉल्यूम ऑफ हेमिस्फीयर। अब फॉर्मूला नहीं याद रहेगा तो एग्जाम में नहीं कर पाओगे, तो अगले बगले वालों से पूछते रहोगे। Two by three pi r cube होता है, टू बाई थ्री बाईस बटे सात आर क्यूब की वैल्यू कितनी हो गई, आर की वैल्यू कितनी हो गई भैया यहाँ पर, कहोगे भैया five by two into five by two into five by two. इसको आप सॉल्व करोगे तो आपके पास आंसर आ जाएगा कितना, thirty two point seven one centimetre cube. अब आपको क्या करना है, उसमें से इसको माइनस कर देना है, वो एक्चुअल वेलोसिटी, हालांकि आपको एक्चुअल कैपेसिटी पूछी गई ना, हाँ, तो एक्चुअल कैपेसिटी कितनी आ जाएगी one ninety six point four two eight minus बत्तीस दशमलव सात एक जीरो, आठ एक सात सात चौदह, दो तीन पाँच, नौ में से तीन गया छः, एक सौ तिरसठ दशमलव सात एक आठ सेंटीमीटर क्यूब। ये होगी आपकी एक्चुअल, एक्चुअल वॉल्यूम। तो बहुत घपला कर रहा था वो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, सवाल पढ़ते हैं। A solid is in the form of hemisphere surmounted by a right circular cone. The height of the cone is 2 centimeter and the diameter of the base is 4 centimeter. Determine the volume of the toy. If a right circular cylinder circumscribe the toy, find the difference between the volume of the cylinder and the toy. अब यहाँ पर मैं अपनी एक गलती बताता हूँ। जब मैं इस क्वेश्चन को पढ़ रहा था तो मेरा ध्यान क्वेश्चन पे नहीं था। इस कारण से क्या होता है कि क्वेश्चन को दोबारा पढ़ना पड़ता है। तो मतलब सीखने को क्या मिल रहा है आपको, क्वेश्चन को जब भी आप पढ़ेंगे तो बड़े ध्यान से पढ़ेंगे ताकि एक बार ही पढ़ते ही पढ़ते पढ़ते आपको सारी चीजें पता चल जाए, कौन कौन सी वैल्यूज दी गई हैं और कौन कौन सी वैल्यूज नहीं दी गई हैं। क्लियर? देखिए, A solid toy is in the form of the hemisphere surmounted by a right circular cone and the height of the cone is 2 centimeter. Cone की हाइट आपकी 2 सेंटीमीटर है, ठीक है। And the diameter of the base is 4 centimeter, मतलब रेडियस भी इसका कितना हो गया, 2 सेंटीमीटर हो गया। Determine the volume of the toy. तो इस टॉय का वॉल्यूम निकालने के लिए आप क्या करेंगे, two by three pi r cube plus one by three pi r square h. Clear? ये सॉल्व करिए, यहाँ से वन बाई थ्री कॉमन ले लीजिए, पाई कॉमन ले लीजिए, आर स्क्वायर कॉमन ले लीजिए, तो बचेगा आपका कितना, टू आर प्लस एच बचेगा। क्लियर? इसको सॉल्व करिए, वन बाई थ्री पाई की वैल्यू हो गई three point one four, r square की वैल्यू हो गई आपकी टू दो दूना चार, और टू आर की वैल्यू हो गई दो दूना चार प्लस हाइट की वैल्यू दो, तो छः। ये हो गया one by three into three point one four into four into six, तीन से ये काटा दो, दो चौके आठ, आठ चौका बत्तीस, आठ एक कम आठ तीन ग्यारह, आठ तीन ग्यारह, आठ तीन चौबीस, एक पच्चीस दशमलव एक दो। क्लियर? तो ये वॉल्यूम सभी बच्चों को आ जाना चाहिए, इसमें इसके कैलकुलेशन में कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। दूसरी बात, if a right circular, if a right circular cylinder is circum, circumscribe the toy, find the difference of the volume of the cylinder and the volume of the toy. तो वॉल्यूम ऑफ द सिलेंडर ऑफ और वॉल्यूम ऑफ टॉय का डिफरेंस निकालना है, तो volume of cylinder minus volume of toy कर दीजिए, ये हो जाएगा आपका सिलेंडर का वॉल्यूम कितना है, हो जाएगा आपका पाई आर स्क्वायर एच हो जाएगा माइनस पच्चीस दशमलव एक दो कर दीजिए। पाई आर स्क्वायर एच कितना हो जाएगा, three point one four into radius का स्क्वायर कितना हो जाएगा, आर की वैल्यू कितनी हो जाएगी भाई, दो, दो का स्क्वायर इंटू हाइट आपका दो प्लस दो हो जाएगा। आप ध्यान रखिएगा हाइट आपका दो प्लस दो हो जाएगा मतलब चार हो जाएगा, माइनस पच्चीस दशमलव एक दो करिए, ये हो जाएगा आपका थ्री पॉइंट वन फोर इंटू चार चौके सोलह माइनस पच्चीस दशमलव एक दो कर लीजिए, और ये हो जाएगा सोलह चौका चौसठ, छः सोलह कम सोलह छः बाईस, दो सोलह तीन अड़तालीस, दो पचास दशमलव दो चार माइनस पच्चीस दशमलव एक दो। और मैं उम्मीद करता हूँ कि आंसर आपका कितना आ रहा होगा, पच्चीस दशमलव एक दो सेंटीमीटर स्क्वायर। क्लियर? तो एक चीज ये भी पता चल रही है कि इसकी वॉल्यूम उसका दोगुना है। डन। चलिए next and the last topic of this chapter is conversion of solid from one shape to the another. इस टॉपिक को कर, सवाल जो भी आते हैं वो वॉल्यूम पे सॉल्व होते हैं। जैसे मान लीजिए आपके पास एक इतना बड़ा का कोन, मेटालिक कोन है, आपने क्या किया, इसको पिघला कर बहुत सारे स्फेयर बना दिए, ठीक है। तो ध्यान ये रखिएगा कि इन सारे स्फेयर का वॉल्यूम इस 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 कोन के वॉल्यूम के बराबर होगा। तो यहाँ से एन की वैल्यू भी आप पता कर सकते हैं। कैसे, इसका लिखेंगे one by three pi r square h is equal to n times of four by three pi r cube. Clear है, ये करके आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, A cone of height 24 centimeter and the radius of its base is 6 centimeter is made up of a modeling clay. A child reshape in the form of sphere, find the radius of the sphere. Same काम आपका, एक कोन को क्या कन्वर्ट किया गया स्फीयर में, तो कोन का वॉल्यूम कितना बताया अभी मैंने आपको, one by three pi r square h plus sphere का वॉल्यूम कितना बताया आपको, सॉरी अब इसको बराबर करेंगे किसके, four by three pi r cube की। One by three one by three cut जाएगा, पाई से पाई कट जाएगा, आर स्क्वायर से आर क्यूब कट जाएगा, यही नाइन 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 गलती, ये नहीं कटेगा। कारण इसका क्या है आपको समझ में आया? कारण यह है कि भैया अलग अलग रेडियस होंगे, ये आर वन होगा ये are to होगा, ठीक। अब इसको सॉल्व करते हैं, r one square, r one की वैल्यू कितनी हो गई, सिक्स हो गया, रेडियस सिक्स दिया हुआ तो six into six into height की वैल्यू हो गई twenty four is equal to four into r cube. चार से काटेंगे तो छः हो जाएगा, तो आर की वैल्यू क्या हो जाएगी, सिक्स सेंटीमीटर। क्लियर। तो जो हमारा स्फीयर आएगा उसका रेडियस कितना होगा, सिक्स सेंटीमीटर। बहुत आसान होता है, सीधा वॉल्यूम कंपेयर करके आप क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number nine. Selvi's house has an overhead tank in the shape of a cylinder. This is filled by pumping water from from a sump. Selvi के house has an overhead tank in the shape of a cylinder. It is filled by pumping water from a sump, an underground tank which is in the form of a cuboid. Okay, the sump has a dimension of this. तो क्यूबाइड का डायमेंशन आपको कितना दिया गया है, 1.57 metre into 1.44 metre into 95 centimetre 0.95 metre, ये मीटर क्यूब होगा। Clear. The overhead tank has its radius 60 centimetre and height 95 centimetre. दिमाग में ध्यान ये रखिएगा कि यहाँ पे सेंटीमीटर और मीटर का खेल काफी होने वाला है। Find the height of the water left in the sump after overhead tank has been completely filled. Uh, with the uh, overhead tank has completely filled with the water from the sump which is uh, which had been full. So find the height of the water left. Height of the water left मतलब कि वॉल्यूम माइनस करेंगे, जितना वॉल्यूम बचा रहेगा उसका हाइट आपको पता करना है। बहुत बढ़िया सवाल है ये। तो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, वॉल्यूम ऑफ क्यूबाइड निकालना पड़ेगा। ये आ जाएगा वॉल्यूम ऑफ क्यूबाइड, अगर मैं बात करूं ये होगा आपका 1.57 into 1.44 into 0.95 metre cube.
अगर मैं बात करूं वॉल्यूम ऑफ टैंक, टैंक कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा pi r square h. Pi की वैल्यू हो जाएगी 3.14, रेडियस की वैल्यू हो जाएगी 60 सेंटीमीटर, मतलब 0.6 metre into 0.6 metre into height की वैल्यू हो जाएगी 0.95 मीटर। क्लियर। अब आपका कितना है पानी लेफ्ट, लेफ्ट वाटर, तो ये हो जाएगा आपका volume of cuboid 1.57 into 1.44 into 0.95 minus 3.14 into 0.6 into 0.6 into 0.95। इसको आप सॉल्व करेंगे तो आपके पास लेफ्ट वाटर का वॉल्यूम जो आएगा वो कुछ इस प्रकार से आएगा, दैट इज ठीक है, टू माइनस वन करेंगे तो वन आ जाएगा। ये हो जाएगा आपका 3.14 into zero point six into zero point six into zero point nine five. तो आपको एक चीज़ दिख रही होगी, ये 3.14 इंटू इतना इतना था और ये इतना ही आया, तो ये क्या हो जाएगा, इसका दुगना हो जाएगा I hope, 1.57 into zero point six into zero point six into zero point nine five into two, इस फॉर्म में एनसीईआरटी में दिया हुआ है। तो ये फॉर्मेट आपके आ जाएगा, ये हो जाएगा आपका मीटर क्यूब। क्लियर है, लेफ्ट वाटर हो गया। अब हमें क्या पता करना है कि ये हाइट कितनी होगी। तो हाइट निकालने के लिए क्या पता है, इस वॉल्यूम जो ये वॉल्यूम बचा हुआ है इसको अगर हम लेंथ इंटू ब्रेड्थ से डिवाइड कर देते हैं तो हमारे पास हाइट आ जाएगा। क्लियर। ये पानी बचा हुआ है 1.57 into zero point six into zero point six into zero point nine five into two divided by क्या करेंगे, लेंथ इंटू ब्रेड्थ से मल्टीप्लाई करेंगे। तो लेंथ और ब्रेड्थ कितना है आपका, the sump has the dimension इतना, L into B, 1.57 into zero point one point five seven into one point four four. इससे काटेंगे तो ये कट जाएगा और ये 1.4 ये हो जाएगा आपका 4 और ये हो जाएगा 2, ये हो जाएगा आपका 0.95 divided by two that is 0.47, दो चौके आठ, दो सौ चौदह, दो पच्चीस दस मीटर, या फिर हम इसे सेंटीमीटर में कहें तो 47.5 सेंटीमीटर होगा। क्लियर। चलिए और कोई सवाल यहाँ पर, compare the capacity of the tank with that of the sump. तो टैंक का वॉल्यूम और इन दोनों का सम्प का अगर हम चेक करें तो ये एक दूसरे के दुगना आएंगे I hope. तो आप क्या करिए, इन इसका वॉल्यूम और इसका वॉल्यूम डिवाइड कर दीजिए, volume of cuboid upon volume of tank कर दें, ये हो जाएगा 1.57 into one point four four into zero point nine five divided by 3.14 into zero point six into zero point six into zero point nine five. तो ये कट जाएगा, ये हो जाएगा 4 बार और ये हो जाएगा 2 बार, ये 4 आएगा, ये 1 आएगा, ये 2 से काटा तो 2। तो वॉल्यूम ऑफ जो क्यूबाइड होगा ये 2 times of volume of tank होगा, स्फेरिकल जो सिलेंड्रिकल है। क्लियर है। तो कैपेसिटी दुगनी होगी उस उस क्यूबाइड की। क्लियर। तो बेसिकली आपको वॉल्यूम में ही सॉल्व करना था, अपने पॉइंट्स का ध्यान रखना था, मल्टीप्लिकेशन कैलकुलेशन एरर नहीं होने देना था और कन्वर्जन में ध्यान रखना था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, a copper rod of diameter 1 centimetre and length of 8 centimetre is drawn into a wire of length 18 metre to uniform thickness, find the thickness of the wire. तो कॉपर रॉड का वॉल्यूम कितना हो जाएगा, pi r square h is equal to pi r dash square into h dash. तो पाई से पाई कट जाएगा, तो आर स्क्वायर की वैल्यू कितनी हो जाएगी, डायमीटर है वन सेंटीमीटर तो one by two into one by two, और हाइट लेंथ कितनी है एट सेंटीमीटर। अब इसको ड्रॉन किसमें किया जाएगा, एटीन मीटर की थिकनेस में, तो आर डैश कितना हो जाएगा, r dash square into eighteen metre का मतलब हो जाता है एटीन हंड्रेड सेंटीमीटर। तो यहाँ से हम अगर काटने की कोशिश करें तो ये दो से ये हो जाएगा दो और ये दो से हो जाएगा ये नौ सौ। तो r dash square is equal to क्या आ जाएगा, वन अपॉन नौ सौ। यहाँ से आर डैश की वैल्यू क्या आ जाएगी, वन अपॉन थर्टी। क्लियर। आपसे क्या पूछा है, थिकनेस ऑफ द वायर पूछा है। थिकनेस का मतलब होता है डायमीटर, तो डायमीटर कितना हो जाएगा, वन अपॉन फिफ्टीन हो जाएगा। इसको आप यहीं पर छोड़ सकते हैं, वन अपॉन फिफ्टीन क्या सेंटीमीटर में होगा, बिल्कुल। This will be your final answer. चाहें तो आप इसको और सॉल्व करके zero point six seven centimetre भी लिख सकते हैं। क्लियर। चलिए next and the last question of the this chapter, and after that we will have some special sessions, और वो आपको कब होंगे वो आपको बता दिए जाएंगे। A hemispherical tank full of water is emptied by a uh, by pipe at the rate of this liter per second. How much time will take to empty the half the tank if it is 3 meter in the diameter? तो हेमिस्फेरिकल टैंक है तो इसका हम वॉल्यूम निकाल लेते हैं two by three pi r cube से। क्लियर। और इसका हमें क्या करना है, आधा टंकी करना है, तो मतलब वन अपॉन टू निकालना है। ये हो जाएगा वन बाई थ्री, पाई की वैल्यू बाईस बटे सात ले लेते हैं, आर की वैल्यू हो जाएगी आपका थ्री मीटर डायमीटर में, तो मतलब तीन बटे दो इंटू तीन बटे दो इंटू तीन बटे दो। क्लियर। तो तीन से एक कट जाएगा और ये दो से ये ग्यारह हो जाएगा, ग्यारह तिहाई तैंतीस तिहाई तीन त्रिक नौ, तीन त्रिक नौ, निन्यानवे बटे सात दूना चौदह दूना अट्ठाईस, निन्यानवे बटे अट्ठाईस कितना हो जाएगा, ये मीटर क्यूब किसका वॉल्यूम हो जाएगा। अब कह रहा है कि सात त्रिक इक्कीस चार पच्चीस बजे, सात त्रिक इक्कीस चार पच्चीस बटे सात लीटर पर सेकेंड, तो वन मीटर क्यूब में कितना होता है, one metre cube is equal to एक हज़ार लीटर होता है। तो यहाँ पे पानी कितना हो जाएगा आपका निन्यानवे हज़ार बटे अट्ठाईस लीटर। क्लियर। अब कह रहा है कि सात त्रिक इक्कीस चार पच्चीस बटे सात लीटर पर सेकेंड, पच्चीस बटे सात लीटर एक सेकेंड में, तो एक लीटर कितने सेकेंड में, एक बटे पच्चीस बटे सात मतलब बटे साठ, एक लीटर इतना सेकेंड में। तो बताइए निन्यानवे हज़ार बटे अट्ठाईस कितने लीटर कितने सेकेंड में, तो सात बटे पच्चीस इंटू निन्यानवे हज़ार बटे अट्ठाईस, काटिए इसको सात चौका अट्ठाईस, और यहाँ से काटेंगे पच्चीस है तो ये पच्चीस निन्यानवे इंटू एक हज़ार बटे चार, अच्छा पच्चीस चौका सौ, तो ये डबल जीरो हट जाएगा, ये आ जाएगा नौ सौ नब्बे, ठीक है, नौ सौ नब्बे सेकेंड आ जाएगा।
सेकेंड। इसको साठ से डिवाइड कर दीजिए, मिनट आ जाएगा आपका तीन छः, तीन दूना छः, तीन त्रिक नौ, तीन त्रिक नौ, तो ये आ जाएगा आपका साढ़े पंद्रह मिनट, साढ़े सोलह minute, sixteen point five zero minute, या कह सकते हैं सिक्सटीन मिनट थर्टी सेकेंड में ये पूरा खाली कर देगा। क्या आपको समझ में आया सवाल? बेसिकली आपका लास्ट में आपका वही यूनिटरी मेथड लगा हुआ है। पहले वॉल्यूम निकाला हमने, एक सेकेंड एक लीटर इतना पच्चीस बटे इतना निकालने में एक सेकेंड लेता है, तो एक लीटर निकालने में कितना सेकंड लेगा और इतना लीटर निकालने में कितना सेकंड लगेगा, बाकी कैलकुलेशन है। ठीक है, तो बेसिकली आपको मैं उम्मीद करता हूँ कि 40 मिनट की एक वीडियो में आपको समझा दिया कि इस चैप्टर में क्या क्या चीज़ें करनी है, ध्यान ये रखना है, आपको सारे के सारे फॉर्मूले याद होने चाहिए। दूसरी बात यह है कि आपको डायमीटर और रेडियस की वैल्यू रखने में ध्यान रखना है और यूनिट का ध्यान रखना है और कैलकुलेशन से डरना नहीं है, फिगर प्रॉपर बनना चाहिए और उसके बाद आपका प्रोसीजर बहुत बढ़िया होना चाहिए कि स्टेप वाइज स्टेप वाइज आप चल रहे हैं, चीज़ों को पूरा कैलकुलेट करके कभी नहीं लिखना चाहिए, हमेशा चीज़ें कटती हैं, इसका ध्यान रखेंगे। ठीक है, तो यहीं पर ये वीडियो समाप्त होता है। इसका जल्दी से और प्रैक्टिस क्वेश्चन करेंगे, मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन करेंगे ऑन यूट्यूब, तो उसके लिए इंतजार करिएगा। एक दो चैप्टर और है, उसके भी वीडियो लेक्चर आ जाए, फिर उसके बाद हमें केवल और केवल क्या करना है, प्रैक्टिस सेशन करना है। ठीक है, चलिए आप सभी लोगों का जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, अपना ख्याल रखिएगा, बाय बाय।